पश्चिमी जगत के दार्शनिक दार्शनिकों ने अभी तक दर्शन को कहाँ तक पहुँचाया और जिसको post modernism बोलते हैं, उत्तर आधुनिकता, मॉडर्न मॉडर्न एज से भी आगे की जो विकास है दर्शन का, शास्त्र का, तो उसको post modernism बोलते हैं। तो उसमें आ, हम ये जानेंगे कि अभी तक के जो बुद्धि के द्वारा सत्य को जान जानने की प्रयास करने वाले जो भी दार्शनिक हैं वो कहाँ तक पहुँचे और उन्होंने कहाँ तक बुद्धि के द्वारा विकास किया, कहाँ तक उन्होंने जाना, इस बात को हम समझेंगे तो हमको ध्यान में आने के लिए बहुत मदद होगी। मित्रों, पश्चिम जो है वो दर्शन शास्त्र के, फिलोसॉफी के बड़े बड़े उधर जो है दार्शनिक हुए और पश्चिम जो है बुद्धि पर भरोसा करता है। पूरब और पश्चिम में बहुत भिन्नता है। हमारे जो पूरब में है वहाँ पर हम बुद्धि पर महत्व नहीं देते, हमको ध्यान पर, अध्यात्म पर, अनुभूति पर हम ध्यान देते हैं। तो इसलिए हमारे जो फिलोसॉफी है उसको फिलोसॉफी नहीं बोलते, उसको दर्शन शास्त्र कहते हैं। तो दर्शन और फिलोसॉफी थोड़ा अलग अलग चीज़ होती है, मगर शब्दकोश में ये लिखा होता है कि फिलोसॉफी का मतलब दर्शन है ना, मगर नहीं है। फिलोसॉफी का अर्थ होता है कि बुद्धि के द्वारा, चिंतन मनन के द्वारा सत्य को ढूंढने का प्रयास वो जो करते हैं उसको फिलोसॉफी करते हैं, बोलते हैं। और दर्शन क्या है कि बुद्धि के द्वारा, चिंतन मनन के द्वारा नहीं, वो प्रत्यक्ष अनुभव करके, अनुभूति में उतर के, माइंड से नहीं, नो माइंड से, चिंतन मनन से नहीं, ध्यान से हम जिसको देखते हैं, जानते हैं, दर्शन बोलते हैं उसको। तो इसलिए अलग अलग बात है। मगर पश्चिम में जो है दर्शन शास्त्र का बहुत विकास हुआ, सुकरात से लेकर अभी तक। अभी जिस विद्वान का मैं बात करूंगा यहाँ, ज्याक डेरिडा, उसका जो post modernism है, डिकंस्ट्रक्शन है, वहाँ तक बहुत दार्शनिक आए और उन्होंने बहुत आयामों में जो प्रयास किया सत्य को जानने का बुद्धि के द्वारा। इसमें सुकरात आया, प्लेटो आया, अरस्तु आया, फिर रेनेसा काल चला, बहुत बहुत कवि भी पैदा हुए, उन्होंने भी अपना फिलोसॉफी बताया है ना, जैसे गेटे हो गया, शेक्सपियर हो गया, तो जॉर्ज बर्नार्ड शॉ हो गया और दोस्तोयेव्स्की हो गया। तो बहुत कवि लेखक भी हुए, उन्होंने भी अपने हिसाब से बुद्धि के द्वारा जहाँ तक हम जान सकते हैं उनको उन्होंने बात की। तो ऐसे कांट हो गया, हेगेल हो गया, मार्क्स हो गया, फ्राइड हो गया, है ना। तो इन लोगों ने जो है चिंतन मनन करके सिद्धांत बना के उस सिद्धांत के द्वारा सत्य को जानने का प्रयास किया।
तो इसमें से सबसे पिछला जो विद्वान था जिन्होंने इस सभी को उखाड़ दिया है ना, सभी को उस जिन्होंने सभी को जो खंडन कर दिया, उस विद्वान का नाम है ज्याक डेरिडा। तो वो एक सिद्धांत बताता है जिसको बोलते हैं डीकंस्ट्रक्शन, विनिर्माणवाद, है ना। तो वो बात आकर जिसको जो दुनिया में चिंतन का नया धारा पैदा हुआ उसको बोलते हैं post modernism, है ना, उत्तर आधुनिकता। तो इसमें वो क्या बोलता है हम उसको समझेंगे और जो है बुद्धि का वास्तविकता हम जान पाएंगे। तो डेरिडा ये बोलता है कि अभी तक हमारे दार्शनिकों दार्शनिकों ने जितना भी खोज किया वो क्या था, रैशनल था, तो सब बुद्धिवादी था, तर्क के सहारे था, अर्थात लैंग्वेज के सहारे था। और डेरिडा ये बोलता है कि मगर लैंग्वेज में जो है मीनिंग नहीं होता है, जो भाषा होता है, जो तर्क की व्यवस्था होता है, वो अंतिम सत्य नहीं होता है, उसके द्वारा हम सत्य को नहीं जान सकते। क्योंकि जो भाषा की व्यवस्था है उसमें क्या हो जाता है कि जो शब्द है ना, उसके जो अर्थ आते हैं वो अर्थ स्थिर नहीं होते, वो डिफरेंस बोलता है उसको। डिफरेंस का मतलब ये है कि वो चिपलते जाता है, वो है ना, क्या बोलते हैं हिंदी में, वो डिफर होके जाता है, वो एक जगह पर रुकता नहीं मीनिंग। जैसे वो उदाहरण देता है, जैसे हम आप पूछे प्रश्न कोई, जैसे हम बोलेंगे कि ये बिल्ली क्या होती है, तो वो बोलेगा, अगर किसी ने आंसर दिया बिल्ली का तो क्या दे सकता है, ऐसे एक जानवर जो चूहे खाता है, तो इसका ये अर्थ आ गया। तो अब फिर ये प्रश्न फिर आएगा कि तो चूहे क्या होता है, है दूसरा प्रश्न आ जाएगा। और फिर जब हम बोलेंगे कि चूहे ऐसा एक जानवर होता है जो धान खा जाता है, तो इसमें और तीसरा भी प्रश्न आ जाएगा कि फिर धान क्या होता है और जानवर क्या होता है, तो ये सब <clears throat> प्रश्न उसमें आते जाएंगे। इसलिए शब्दों के मीनिंग कहीं एक जगह पर रुकता नहीं है, वो डिफर होके जाता है, एक से दूसरी तरफ, दूसरी से तीसरी तरफ, और कहीं जाके वो रुकता नहीं है। इसीलिए ये डेरिडा ये बोलता है कि मीनिंग होता नहीं है। इसलिए जो भी हम तर्क के सहारे खोजने गए हैं ना, ये सब बकवास है, ये कहीं नहीं पहुंचेगा, क्योंकि मीनिंग मीनिंग अंतिम सत्य होता नहीं है। तो वो ये बोलता है कि every interpretation is misinterpretation, जो भी हम व्याख्या करते हैं वो गलत ही व्याख्या होती है, क्योंकि वो किस पर आधारित है हमारी व्याख्या, वो लैंग्वेज पर आधार होती है, मीनिंग पर आधारित होती है। और वो लैंग्वेज और मीनिंग जो है वो क्या होता है, वो डिफरेंस होते चले जाता है, उसका सेंटर कहीं होता नहीं है। तो इसीलिए ये होता है कि व्याख्या जो हम करते हैं थॉट से, लैंग्वेज से, वो गलत ही होती है, उससे हम सत्य कभी भी नहीं जान सकते। <coughs> वो बोलता है कि जो लैंग्वेज है वो केवल हमारी व्यवहारिक कामकाज चलाने के लिए है, वो व्यवहारिक सत्य है उसमें, उससे हमारा काम चलता है, दूसरों से हम बात कर सकते, दूसरों को क्या हो गया है हमको पता हो चल सकता, मगर इसके द्वारा जो हम सत्य को जन नहीं, नहीं जान सकते। सत्य होता नहीं बोलता है, सत्य कुछ होता नहीं है, ऐसा यूनिवर्सल ट्रूथ होता नहीं है। मगर अभी तक का जो चिंतन मनन था दार्शनिकों ने, उनका ये मानना था कि किसी न किसी एक चीज़ को वो सत्य मानते थे, किसी न किसी चीज़ को एक आ, क्या बोलते हैं यूनिवर्सल ट्रूथ मानते थे। जैसे मार्क्स हो गया, वो इस बात को ट्रूथ मानता था कि निम्न वर्ग के होते हैं और ऊंचे वर्ग के होते हैं, ऊंचे वर्ग के लोग निम्न वर्ग को दबाते हैं, शोषण करते हैं, तो इसीलिए निम्न वर्ग जो है वो उसको लिए लड़ना पड़ेगा, उसको लिए क्रांति करना पड़ेगा। तो यही उन्हें एक सत्य बता दिया। तो ऐसे ही जितने भी फिलोसॉफी हुई सभी ने एक ना एक चीज़ को केंद्र में रखा है ना। केंद्र वाली सिद्धांत होती है सभी में, सभी सिद्धांत के लिए केंद्र में होता है। जैसे फ्राइड हो गया, वो सेक्स को जो है केंद्र मानता है, सेक्स के कारण ही लोग जो है अनेक काम करते हैं, सेंटर उसी को बताता है। मार्क्स जो है पैसे के कारण, भूख के कारण करता है बोलता है, तो उसने भूख को, पैसे को, मनी को केंद्र बना दिया। तो सभी अभी तक का जितना भी शास्त्र है, सिद्धांत है, सभी में किसी न किसी चीज़ को केंद्र मानते थे, है ना, जीवन का केंद्र है, सत्य है मानते थे। तो ये डेरिडा ये बोलता है ये लोगोसेंट्रिज्म है। लोगोसेंट्रिज्म का मतलब ये है कि हम भाषा के द्वारा, है ना, वर्ड्स के द्वारा किसी एक सत्य को लगातार हम खोजते आए हैं और उसको मानते आए हैं। आगे मैंने जो बताया, जितनी भी शास्त्र हो, जैसे अस्तित्ववाद हो गया तो वो मानेगा कि अस्तित्व जो है वो केंद्र है, उसको वो यूनिवर्सल यूनिवर्सल ट्रूथ उसी को मानेगा। जो ऐसे रोमांटिसिज्म हो गया वो नेचर को मानेगा, है ना। तो डेरिडा बोलेगा कि आप जो भी मानते हैं वो मिस इंटरप्रिटेशन है, है ना, क्योंकि उससे भिन्न भी हो सकता था व्याख्या, है, उससे भिन्न भी व्याख्या हो सकता था, क्योंकि जीवन में जो है बाइनरी अपोजिशन होता है। बाइनरी अपोजिशन का मतलब ये है कि आप एक बात बोलो तो उसके विपरीत दूसरी बात भी होगी, और आप जब एक बात बोलते हैं तो आप दूसरी बातों को इनकार करके उसको बोलते हैं, है ना।
आप जैसे ये बोलेंगे कि महिला और पुरुष, जब पुरुष को आप ध्यान दोगे, उसको महत्वपूर्ण मानेगे मानोगे तो महिला को इनकार करना पड़ेगा, महिला को ध्यान दोगे तो पुरुष को इनकार करना पड़ेगा। तो जो भी आप जैसे चॉइस करते हैं ना, हम किसी एक चीज़ को चॉइस करते हैं, जैसे कोई व्यापार कर देते हैं, व्यापार करने का चॉइस करते हैं, तो उन्होंने क्या कर दिया कि बहुत जो अन्य हज़ारों चीज़ हो सकती है पॉसिबिलिटी रोजगारी की, वो सभी को उन्होंने इनकार कर दिया। तो इसलिए किसी एक चीज़ का चॉइस करना, किसी एक चीज़ का मानना, ये हो जाएगा कि उसका जो अपोजिट है उसको इनकार करना हो जाएगा। तो इस, इसीलिए वो सही व्याख्या नहीं हो पाएगी, है ना, वो मिस इंटरप्रिटेशन नहीं हो जाएगा। तो इसीलिए जो भी हम देखते हैं, जानते हैं और शब्द के द्वारा जो भी हम व्याख्या करते हैं वो सही व्याख्या नहीं हो सकता। बहुत कारण डेरिडा बताता है, इसमें डिफरेंस होते चला जाता है, मीनिंग जो है रुकता नहीं एक जगह, वो चिपलते जाता है, है ना, वो वो एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी से तीसरी जगह, और उसका कोई अंतिम बिंदु होता नहीं है। <coughs> तो मित्रों, हमने ये बात इसमें समझनी है कि जो भी हम मानते हैं बुद्धि के द्वारा वो गलत ही होता है, एक। और दूसरी बात, हम इस बुद्धि के द्वारा कभी भी सत्य को नहीं जान पाएंगे, भाषा के द्वारा और थॉट के द्वारा। मगर हम यही प्रयास करते हैं ना, लगातार हम सुनते रहते हैं और चिंतन मनन करते रहते हैं, मगर इससे हम कहीं नहीं पहुँचाए पहुँचेंगे। जैसे आप प्रश्न पूछते हैं ना, एक प्रश्न पूछते हैं तो उसका कोई मैं आंसर देता हूँ, तो फिर आप उस उत्तर से आप दस और प्रश्न निकल जाते हैं, है ना। तो सभी के उत्तर देता चला जाऊँ तो सभी के भीतर और और हजारों प्रश्न बनते चले जाएगा और इसका अंतिम बिंदु कहीं नहीं होगा। तो इसीलिए ये हमारे जो अध्यात्म की व्यवस्था है वो बिल्कुल उल्टी व्यवस्था है। डेरिडा ने अध्यात्म को तो जाना नहीं है, मगर उसने ये बात क्लियर तरीके से रख दी कि बुद्धि का उसने खंडन कर दिया और बुद्धि कहीं पहुंच पहुंच नहीं सकती, है ना, दिमाग मन कहीं पहुंच नहीं सकता, वो लगातार गोल चक्कर में चलेगा और एक जगह से दूसरी जगह जाएगा, दूसरी से तीसरी जाएगा और केंद्र में कभी नहीं पहुंचेगा, क्योंकि केंद्र होता ही नहीं। ये मन की व्यवस्था है। मगर हमारी जो आध्यात्मिक व्यवस्था है वो बोलेगा कि हाँ बात अच्छी है, यही है जानने की बात, और इसमें हमको सत्य जानना है तो मन से नहीं जानना है फिर, और हम मौन से जानना है, है ना। मन से नहीं जान सकेंगे, ये क्लियर हो गई। तो जानने का रास्ता अब क्या बचा? अब मौन। अब मौन का अर्थ ये है कि अब छोड़ दो, चिंतन मनन करना, सोचना, विचार करना छोड़ दो और निर्विचार हो जाओ, फिर देखो, है ना। ये बात जिसको बोलते हैं उसको ध्यान बोलता है। ध्यान यही है कि विचार से कुछ नहीं होगा। और जो दिमाग हमारे आ, मन में चलते रहते हैं, जो मन में बहुत थॉट्स चलते रहते हैं, वो व्यर्थ है, उसका कोई मीनिंग है नहीं, है ना। वो डिफरेंस करते चले जाते हैं, वो एक आता है, दूसरा आता है, दूसरे से तीसरा आता है, तीसरे से चौथा आता है, तो कहीं हमको पहुंचाता नहीं। तो इसलिए उसको रोक देना है, उसको, उसको व्यर्थ जान लेना है। और जो है ऐसी स्थिति में अपने को लाना है कि जहाँ विचार रुक, रुक जाए, जहाँ मन रुक जाए और जो है आप मौन हो जाए, शांत हो जाए। तो उस मौन की अवस्था में आप जान पाएंगे कि जो सत्य है, है ना? सत्य मन से नहीं है। जो डेरिडा बोलता है वो तो बोलता है सत्य होता ही नहीं, मगर उसको मौन होकर उसने किसी चीज़ को देखा नहीं है, तो इसलिए वो ये बोलेगा कि सत्य होता ही नहीं, ये सब भ्रम होता है, है ना। क्योंकि इस बुद्धि के द्वारा तो कहीं भी हम नहीं पहुंच सकते, तो इसलिए वो बोलेगा कि ये सत्य होता नहीं है। इसलिए वो बोलेगा कि डीकंस्ट्रक्शन, वो उसको, उसको ख़त्म कर दो, है ना। उसको कंस्ट्रक्शन जो हमने बनाया है, दिमाग में जो भी धारणा हमने बनाई है, उसको वो बोलता है कि उसको आग लगा दो, है ना। और, और तरीके से भी सोचने का प्रयास करो, भिन्न तरीके से भी सोचने का प्रयास करो, तो और निर्माण करो, दूसरे तरीके से देखने का निर्माण। क्योंकि वो बोलता है कि भाषा जो है एक खेल होता है, वो बोलता है लैंग्वेज इज अ प्ले, है ना। वो एक खेल जैसा है, एक शब्द आता है, दूसरा शब्द आता है, और एक शब्द दूसरा शब्द मिला के एक मीनिंग बन जाता है, है ना। और उस मीनिंग से हम किसी धारणा बना लेता है और उस धारणा से दूसरी धारणा आ जाता है। तो ऐसे ही एक, एक क्या हो जाता है, एक खेल चल रहा होता है, और वो खेल कहीं पहुंचाने के लिए नहीं, वो मनोरंजन के लिए होता है। तो इसलिए डेरिडा बोलेगा कि इसको मनोरंजन की तरफ ले लो, लैंग्वेज को, किसी बात को मत मानो। तो इसीलिए कोई भी धर्म, अध्यात्म, जो कुछ भी आप बोलो उसका वो, वो खंडन कर देगा डेरिडा, है ना, उसका मिस इंटरप्रिटेशन कर देगा। जो कुछ भी आप मानो उसको वो गलत साबित कर देगा। जैसे जिसको हम यूनिवर्सल ट्रूथ बोलते हैं, है ना, उसको भी वो गलत साबित कर देगा। जैसे सूरज पूरब, पूरब से आ, उगता है, ये बोलो आप, इसको हम क्या मानते हैं, यूनिवर्सल ट्रूथ मानता है, क्योंकि सूरज पूरब से ही उगता है। मगर डेरिडा आपको ये बताएगा भाई सूरज पश्चिम से भी उग सकता है। कैसे? कैसे कि पूरब जिसको हम बोलते हैं ना, वर्ड हमने दिया है पूरब, तो अगर पूरब को हमने पश्चिम वर्ड दिया होता तो क्या हो जाता, सूरज जो है पश्चिम में उग जाता, पश्चिम से उगता। हमने दिया हुआ वर्ड है ना पूरब, तो इसलिए पूरब नाम मत दो, किसी और नाम दो, तो और नाम से भी वो उगेगा। तो इसीलिए वो किसी चीज़ को भी जो है अंतिम सत्य नहीं मानेगा, है ना। जैसे आदमी मरता है, इसको बोलते हैं कि यूनिवर्सल ट्रूथ है, तो वो बोलेगा इसको हमने शब्द दिया कि मरता है, ये हमारा शब्द है एक, और क्या होता है इसमें हमको पता नहीं है। तो इसी चीज़ को हम और नाम दे सकते हैं, इसको जन्मना भी बोल सकते हैं, आदमी का जन्म हुआ भी बोल सकते हैं। तो जब हम मर, क्योंकि लैंग्वेज जो है वो वास्तविक चीज़ होती नहीं है, वो क्या होती है कि एक मान्यता होती है। जैसे घर को घर बोल दिया, आदमी को आदमी बोल दिया, क्यों बोला, कुछ रीजन है नहीं। पहले के लोगों ने घर बोल दिया उस चीज़ को और उस चीज़ को जानवर बोल दिया, इसलिए सभी लोग जो है उसको घर उसको जानवर बोलते आ रहे हैं। अगर घर को पेड़ बोल दिया होता था पहले के लोगों ने, तो हम आज भी पेड़ किसको बोलते थे, घर को बोलते थे। तो इसलिए जो लैंग्वेज है वो एक मानी हुई बात होती है, है ना, वो यादृच्छिक व्यवस्था बोलते हैं उसको, वो ऐसी बात होती है। तो इसीलिए ये खेल है, अंतिम सत्य इसमें होता नहीं है। तो इसलिए डेरिडा बोलेगा कि जो भी मानोगे वो गलत ही मानोगे, है ना, जो भी मानोगे वो मिस इंटरप्रिटेशन ही होगा उसका। तो इसीलिए कोई भी सीरियस है नहीं वो बोलेगा, मगर ये बात उसकी जो थ्योरी है वो कहीं तो पहुंचा तो नहीं सकेगी, अध्यात्म लोगों को शांत तो नहीं कर सकेगी, सत्य का तो अनुभव नहीं करवा सकेगी, मगर लोगों को ये वो ज़रूर बता देगी कि ये ये जो जीवन है, जो हमारा मन है, ये व्यर्थ है, ये केवल खेल के लिए है, केवल ये व्यवहारिक सत्य को कामकाज करने के लिए ही है। इससे हम कुछ अर्थ यूनिवर्सल ट्रूथ नहीं जान पाएंगे, है ना, ये ऐसा होता। तो इसीलिए इसको छोड़ना है और जो है हमको एक स्टेप आगे बढ़ना है। जब मैं ओशो को पढ़ने से पहले डेरिडा को पढ़ता था और वहाँ से मुझे ये बात क्लियर हो गई थी कि ये सोच के समझ के चिंतन मनन करके कुछ नहीं होगा, क्योंकि चिंतन मनन किस आधार पर होगा, वो वर्ड्स के आधार पर ही होगा, शब्द के आधार पर, लैंग्वेज के आधार पर होगा। और लैंग्वेज क्या होता है, वो डिफरेंस होते चला जाता है, है ना, तो वो एक मानी भी हुई भी बात होती है। तो इसीलिए जब उसके बाद उसको मैंने पढ़ा तो मुझे बहुत आसान हो गया, क्योंकि तब माइंड को छोड़कर जो है ध्यान में जाना बहुत अच्छा हो गया। तो इसीलिए ये बात समझना बहुत आवश्यक है। और डेरिडा ने जो है बहुत बड़ा काम कर दिया है ना, तो उसके आगे का रास्ता जो है क्या होगा, मेडिटेशन का होगा। तो मित्रों, आप मेडिटेशन में जाना चाहते हो, उस अमन से निर्विचार होकर उस सत्य का अनुभव करना चाहते हो, तो इसके लिए हमने कुछ गाइडेड वीडियोज भी बनाई है, तो वो प्राइवेट है, आप वो देख सकते हैं। इसके लिए मुझे आप बात कर सकते हैं, उस नंबर और लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो थैंक यू, आज के लिए इतना ही।